दोस्तों, नमस्ते। मैं जानती हूँ कि आप सबको कहानी सुनना बहुत पसंद है, है ना? और मैं ये भी जानती हूँ कि कभी आप पापा से, कभी मम्मी से, कभी दादाजी से, कभी नाना जी से, कभी दादी जी से, कभी नानी जी से, सबसे कहानी सुनते हैं, है ना? पर आज हम कहानी सुनेंगे भैया जी से। पर हमारे भैया जी हैं बड़े निराले। कभी कहते हैं कहानी मैं शुरू करूँगा, पूरी तुम करो। और कभी कहते हैं आओ साथ साथ मिलकर कहानी पूरी करें। तो सुनते हैं ये कहानी।
कहानी आधी अधूरी।
अरे वाह, कितने सारे फूल हैं यहाँ। लाल, पीले, हरे। ये भी तोड़ लेता हूँ, ये भी तोड़ लेता हूँ, ये भी तोड़ लेता हूँ। हाँ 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 अरे यहाँ पे तो सारे फूल खत्म हो गए। अब मैं फूल कहाँ से लूँगा? यहाँ पे तो एक भी फूल नहीं दिख रहा और मेरे दोस्त भी नहीं दिख रहे। भैया भैया, यहाँ पे सारे फूल खत्म हो गए, देखो तो।
हाँ बोलो। हाँ फूल तो खत्म हो गए लेकिन ये हुए कैसे खत्म? यहाँ तो कल बहुत सारे फूल थे।
देखो यहाँ गिरे।
अरे ये किसने तोड़े?
ये ये, ये।
अच्छा <laughs> तो ये तुम्हारी शरारत है, हैं?
हाँ।
अच्छा तो एक बात बताओ आज तुम्हें कहानी सुनाऊं?
हाँ सुनाओ भैया।
लेकिन कहानी फूलों पे सुनाऊँगा
फूलों पे हाँ ठीक है।
ठीक है ना? और कहानी में तुम्हारी तरह एक बच्चा होगा।
मेरी तरह?
हाँ और वो भी फूल तोड़ा करता था। तो बताता तुम्हें उस बच्चे के साथ क्या हुआ हम्म?
क्या हुआ?
हाँ यहाँ बैठो।
आ, आ, अब बोला।
लेकिन वही शर्त है भाई।
कौन सी?
कहानी तुम्हें भी पूरी करनी पड़ेगी।
हाँ लेकिन तुम भी कुछ कम नहीं हो भैया।
<laughs> ठीक है भाई, देखो मैं कहानी सुनाऊँगा, लेकिन तुम्हें भी उसे आगे बढ़ाना होगा, ठीक है ना? तो एक था बच्चा तुम्हारी तरह, उसका नाम था
उसका नाम था बिल्लू।
हाँ शाबाश। तो बिल्लू क्या करता था? बिल्लू जो था जगह जगह से फूल तोड़ा करता था हम्म? जैसे तुम्हारे घर के आसपास ये फूल लगे हुए हैं ना, वो खूब फूल तोड़ता था।
अब तो फूल बचे ही नहीं।
हाँ हाँ इसी तरह उसने सारे फूल तोड़ तोड़ के खत्म कर दिए। तो जानते हो, उसका एक दोस्त था भंवरा।
भंवरा, ठीक है? उसका नाम था चिंकू भंवरा। हम्म? तो चिंकू भंवरा हर रोज उन फूलों पे आया करता था और बैठकर उनका रस चूसा करता था। और साथ ही वहां मधुमक्खियां भी आती थी और तितलियां भी आती थी रंग बिरंगी, है ना? तो बड़ा अच्छा माहौल था वहां का, बड़ा ही प्यारा।
हम्म। आ
और फिर वो भंवरा उसका दोस्त बन गया था, ठीक है, बिल्लू का। तो बिल्लू ने एक दिन क्या किया, सारे फूल तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के खत्म कर दिए। हम्म?
और उसे एक बार खबर पता चली उसका दोस्त चिंकू भंवरा बीमार पड़ गया।
हाँ बिल्कुल सही कहा। लेकिन जानते हो वो बीमार कैसे पड़ा?
कैसे?
वो फूलों का रस चूसता था और जब उसने फूल तोड़ दिए तो सारे फूल खत्म हो गए। अच्छा ये बताओ, तुम्हें जब भूख लगती है तुम क्या करते हो?
मैं खाना खाता हूँ।
खाना खाते हो ना, और तुम्हारा पेट भर जाता है। इसी तरह से भंवरा जो था, जब उसको भूख लगती थी तो वो जाकर फूलों का रस चूसा करता था, हुँ? और यही उसका भोजन था। जब बिल्लू ने सारे के सारे फूल खत्म कर दिए तोड़ के, तो अब क्या बचता? तो अब बेचारा भंवरा जो था वो क्या करता?
अब भंवरा दूसरे घरों से भी तो ले सकता था रस।
हाँ, लेकिन वहां भी फूल थे ही नहीं, वहां भी फूल खत्म थे। <laughs> तो अब क्या हुआ पता है?
पूरी दुनिया में फूल खत्म।
<laughs> नहीं बेटा, लेकिन भंवरा ज्यादा उड़ के नहीं जा सकता ना, थक जाता है वो। वो तो आसपास रहता था क्योंकि उसका दोस्त था बिल्लू का।
और चलकर भी नहीं जा सकता था। उसे तो बिल्लू के ही फूल पसंद थे।
हाँ, उसके, उसे बिल्लू के फूल पसंद थे, इसलिए वहां आया करता था, उससे बातें करता था, है ना? तो क्या हुआ, धीरे धीरे जो भंवरा था वो बीमार रहने लगा, बीमार रहने लगा, बड़ा उदास रहने लगा। हम्म?
फिर क्या हुआ?
फिर ये हुआ कि उसके दोस्त ने, बिल्लू ने जाकर भंवरे से पूछा, अरे क्या बात है भाई, तुम बड़े उदास लग रहे हो, तुम बड़े दुखी लग रहे हो, बड़े कमजोर दिखाई दे रहे हो। तो पता क्या जवाब दिया भंवरे ने?
कि मेरे पास सारे फूल खत्म हो गए।
हाँ, अब देखो ना, सारे के सारे फूल खत्म हो गए, अब मैं क्या, किसका रस चूसूंगा, कैसे अपना पेट भरूंगा, बताओ मैं क्या करूं, अब तो धीरे धीरे मैं मरने वाला हूं, पता है।
नहीं भंवरा ऐसे मत कहो।
हाँ, बिल्लू ने कहा, भंवरा मेरे दोस्त ऐसे मत बोलो, मैं ठीक है, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा, मैं मैं कुछ करूंगा, मैं फिर से फूल लगाऊंगा, तो बिल्कुल मत घबराओ, ठीक है? हाँ, तो जब भंवरे ने ये बात कही ना कि मैं मर जाऊंगा कुछ ही दिनों में,
तो बिल्लू ने आकर कहा मेरी मम्मी ने एक पौधे उगाए हैं।
तो फिर क्या हुआ? हाँ, और उन पौधों में फूल लगे हुए हैं, जब तक मैं फूलों के पौधे लगाऊंगा और उसमें नए फूल खिलेंगे तब तक तुम इन, हाँ, इनका रस चूस के अपना पेट भर सकते हो, है ना?
ये गमला रख लो। हाँ।
और फिर बिल्लू ने पता क्या किया, अगले दिन से फूलों के पौधे लगाने शुरू किए, पानी दिया, खाद दी, धीरे धीरे कुछ ही दिनों में फूल आ गए।
और उनमें पानी दिया।
और जब फूल आए तो भंवरा बेचारा जो इतना कमजोर था, जब वो आया उसने फूल देखे तो उसका मन खिल उठा और वो बहुत खुश हो गया।
ऐसे हुए।
जब उसने देखे ना चारों तरफ़ फूल लगे हुए रंग बिरंगे, हरे, नीले, पीले।
और भमरा ने आके रस पिया
हाँ बहुत खुश हुआ और धीरे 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 बिल्कुल स्वस्थ हो गया और वो बड़ा खुश हुआ।
और उड़ने लगा।
हाँ मस्ती में। और फिर वो बिल्लू के पास गया और उसने उसे धन्यवाद दिया। तो बिल्लू ने क्या कहा? बोलो,
ये धन्यवाद मुझे मत दो।
ये तो मेरा फ़र्ज़ था, है ना?
हम्म।
उसने क्या किया पता है? बिल्लू ने उससे माफ़ी मांगी। भंवरे मेरे दोस्त, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई थी। आगे से मैं कभी भी फूल नहीं तोड़ूँगा, बल्कि अपने दोस्तों को भी नहीं तोड़ने दूँगा। मुझे माफ़ कर दो। तो पता है, शाबाश, बिल्कुल सही।
अब भमरे ने उसे माफ़ कर दिया।
और वो दोनों दोस्त फिर से हो गए।
हाँ।
उनकी दोस्ती ऐसी रही, मज़बूत, बिल्कुल मज़बूत।
लेकिन भैया, जब भमरा रस पीता था तब फूल नहीं मरते थे।
हाँ? नहीं बेटा, फूलों को अच्छा लगता था, फूल बहुत खुश होते थे।
हाँ।
तो कैसी लगी कहानी?
अच्छी।
शाबाश। अच्छा बताओ, अब तुम क्या करना चाहोगे?
मैं, अरे यहाँ पे।
नहीं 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 नहीं, अभी तुम्हें कहानी सुनाई थी ना?
अच्छा अब मैं फूलों को कभी नहीं तोड़ूँगा।
शाबाश, क्योंकि फूल तोड़ने से क्या होता है?
हमारे दोस्त हमारे पास नहीं आते।
बिल्कुल भाई, पशु पक्षी जो होते हैं, परिंदे जो होते हैं, ये जो तितलियाँ होती हैं, भंवरे होते हैं, ये हमसे रूठ जाते हैं, है ना? मधुमक्खियाँ जो इससे रस चूस के शहद बनाती हैं, हमें शहद नहीं मिलेगा। तो कहने का मतलब ये है कि हमें बिल्कुल भी फूल नहीं तोड़ने। और आज के तुमने बहुत अच्छी कहानी बनाई भाई, इसके लिए हाँ बहुत बहुत तुम्हें धन्यवाद।
हम्म और आपने भी भैया।
शाबाश।
हम्म तो कहानी अच्छी थी ना? मुझे तो ये कहानी बहुत अच्छी लगी और सच बताऊँ, जब आसपास सुंदर सुंदर फूल दिखाई देते हैं तो बहुत अच्छा लगता है है ना? और इस कहानी को सुनने के बाद मुझे लगता है कि इस कहानी का नाम होना चाहिए फूल लगाओ दोस्त बनाओ। हम्म आपको अच्छा लगा ये नाम? आप भी सोचिए कि इस कहानी का नाम और क्या हो सकता है। कहानी आधी अधूरी भाग दो। अभी आप सुन रहे थे उमंग बाल पत्रिका का ये अंश। कलाकार प्रवीण शर्मा और ऐशान। ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो। आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल। प्रस्तुति C I E T N C E R T.